कुछ करें तो फिर्टेन्स करते हैं तो आप अपर लेग्टिसेंट करते हैं तो फिर्टेन्स के रुखा वटेकल जो किसी करेंट के रास्ते में आती है अब कौन-कौन सी बाते कौन-कौन सी बाते किसी conductor के resistance को affect कर सकती है आप यहाँ पर unique study करेंगे और यह भी काफी अच्छा topic है important topic रहता है questioning के लिए दिखिए first जो बात होती है resistance जो होता है यह experimentally find out कियो होते है resistance जो होता है वो directly proportional होता है length of wire या फिर जो भी आप instrument जिसमें से भी conductor कैसे बनेगा wires जब आप connect करते हैं तो भी circuit prepare होता है तो resistance जो होता है वो directly proportional होता है length of wire के represented by L यानि अगर आपने wire ली है एक छोटी wire ले ली एक बड़ी wire ले ली अब देखिए होता क्या है अगर आपने छोटी wire ली है यानि उसके length क्या है कम अगर length कम है तो उसमें रुकावटे भी क्या होती है कम लेकिन अगर आपने ले ली length जादा आपने जादा बड़ी wire ली है जिसके लंबाई जादा है तो उसमें resistance भी क्या होता है जादा तो यही imply करता है कि length अगर जादा है तो resistance भी जादा length कम है तो resistance भी कम first point clear कि length of wire affect करती है resistance किसी भी conductor की length change करने से resistance बदल जाएगा उसको recovery कम भी की जा सकती है और बढ़ाई भी जा सकती है next जो effect आता है वो है area of cross section का area of cross section area of cross section का effect है area of cross section का कैसे effect होता है इस पर area of cross section क्या होता है जैसे हम wire लेते हैं wire कुछ इस चाइब से होती है straight लेकिन side में उसका circular आप चाहें कितने पत्रे वायर लेंगे तो इसका circular portion कुछ portion रहता है ना इसे कहा जाता है जो यह circular portion है wire का end पर इने कहा जाता है cross section यह उसका cross section point है तो इस वाले का area depend करता है और यह हमें क्या बताता है तार की wire की मूटाई यानि area of cross section कहें या फिर हम इसे कहें दें कि thickness of wire wire की thickness अब यह कैसे depend करता है यह resistance होता है वो universally proportional होता है area of cross section के इसका मतलब area of cross section अगर जादा होगा तो resistance कम area of cross section जादा का मतलब थिकनेस जादा अगर तार मोटी है तार मोटी है अगर बहुत जादा मोटी है तो resistance उसमें क्या होगा कम मोटी wire में resistance कम होता है length आप सेम रख रहे हैं अगर उसमें आपने मोटाई जादा ली है तो resistance कम I hope ये भी अच्छे-चे समझाया होगा, अब इन दोनों को combine करके एक law simply बना दिया चाए, कि R क्या था, directly तो था, L के और इन्वर्सली है, A के, तो आप इसे इस चाइप से write कर सकते हैं, कि R directly होता है, L के और इन्वर्सली होता है, A के, और proportionality का sign जब भी हटाते हैं, तो क्या आ इसका name दिया है, resistivity, resistivity, resistivity यानि और इसका another name है, कि ये constant है, एक constant हो गया ना, constant of resistivity कहा जाता है, constant of resistance कहा जाता है, ये simply resistivity भी कहा देते हैं हमें से, R is equal to rho L upon में A, तो अब इसी का use करना है, और rho किस बात पर depend करता है, rho है क्या ये हमें क्या बताता है, rho हमें बताता है, rho depend करता है, किसी भी nature पर, जो हम material या metal ले रहे हैं ना wire बनाने के लिए, उसके nature पर depend करती है rho की value, जैसे, अगर आपको बता दिया जाए कि rho की value किसी के लिए है, जैसे, कोई example ले लेते हैं हम silver, silver है, जिसके लिए rho की value है 1.6 into 10 is to power minus 8 ohm meter, और copper wire के लिए है resistivity की value, rho की value 1.69, अच्छा, resistivity का, जैसे resistance का, ऐसा unit क्या था, ohm resistivity का होता है, ohm meter, 1.69 into 10 is to power minus 8 ohm meter, अब देखिए resistivity, इसकी कम है, इसकी जादा है, power वाली same unit है, इनमें से किसकी है, इसकी कम है और इसकी जादा है, copper की जादा है, और इसकी कम है, इन दोनों में अगर comparison करते हैं तो, अब इन में से अच्छा वाय, अच्छी जो वायरिंग बनेगी, वो किसकी बनेगी, जिसकी resistivity की value, यहाँ आप directly proportional के sign से, resistivity इसकी जादा है, इसकी कम है, resistivity यहाँ की symbol से आप देखिए, resistivity क्या लग रहा है आपको, आरके directly proportional है, दोनों उपर है, directly हो गया ना, यानि, जितनी resistivity जादा होगी ना, उतनी ही रुकावटे भी जादा हो जाएगी, तो resistivity इसकी जादा है, तो रुकावटे इसमें जादा आएंगी, और current क्या जाएगा इसमें, resistivity इसकी जादा है, resistance इसमें जादा हो गया, resistance जादा है, तो current क्या हो जाएगा, कम, जबकि इसमें क्या है resistivity कम, तो resistance भी कम, रुकावटे कम, current जादा, तो इस दोनों का comparison अगर देखेंगे तो current इसमें से जादा यानि ये जादा अच्छा conductor है इसके comparison में ये कम है लेकिन ये भी बहुत अच्छा conductor है लेकिन comparison हमेशा कैसे किया जाता है resistivity की value से किसी भी metal की resistivity value fix होती है आप resistivity की value देख कि अकर resistivity जाता है तो current कम हो जाएगा current कम मतलब वो अच्छा conductor नहीं है तो आप इससे बदा सकते हैं तो resistivity काफ़ important होता है किसी भी बताने के लिए कि कौन अच्छा conductor है और कौन नहीं है इसके अलावा आप इसी का relation r is equals to rho l upon में यह आप calculate कर चुके हैं यहाँ से आप निकाल सकते हैं r multiply में a cross multiply करने पर is equals to rho upon में यहाँ multiply में था l तो rho जो है वो किसके equal होता है r multiply a upon में l r की unit क्या होती है area of cross section area की unit क्या होती है मीट्र स्क्यार ऐसा unit की बात कर रहे हैं दरवाश तो cm2 भी हो सकती है लेकिन ऐसा unit meter को अपनाया है length क्या होता है meter meter स्क्यार से meter one one unit cancel हो गई बचा क्या ohm meter इसे रिए रिजिस्टिविटिक unit क्या होती है ohm meter I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा यह topic अब इसका use कहां कहां किया जाता है firstly तो आपका जब numerical आएगा ना तो आपको एक use होगा area of cross section का mean क्या था किसी भी वायर की circular portion जो end में होता है यह circular portion circle का area क्या होता है पाई आर स्केयर तो पाई आर स्केयर आपका formula यूज़ोगा आपको radius दिया जाएगा कि वायर का radius इतना है उसकी मोटाई इतनी है तो आप उससे बता सकते हैं diameter दे सकते हैं वो diameter क्या होता है two times of radius तो radius easily निकल जाएगा diameter का half करके next जो numericals में जादा तर use होगा वो आपका कैसे पूछा जाएगा आपको बोल देंगे पहले एक wire है जिसकी length है L और area है A और resistivity copper की wire बोल दी इनोंने copper wire है ठीक है इनोंने कह दिया कि इसकी length तो है L और area है A अब next इनोंने कह दिया कि अगर आपने copper की wire दी है इसकी length कर दी 2L डबल कर दी length कर दो डबल और area कर दो half मुटाई कर दो half इसे कर दो पतला ऐसे कार दिया area क्या हो गया half और length हो गई double तो अब वो पूछ रहे हैं कि इन में से current किसमे जादा आएगा current किसमे जादा आएगा अगर देखो current निकालना है लेकिन दिया क्या हुआ है area और length एरिया और length क्या find out करने के काम आता है resistance पहले वाले का resistance calculate करते है resistance क्या होता है row L upon में A copper की wire पहले थी copper की wire बाद में है तो resistance की value तो क्या आगी resistivity fix हो गई तो row की value पहले भी row ही थी क्योंकि एक fix value है और बाद में भी row तो same रही इसे लिए row ही रखा आपको value learn करने की need नहीं पड़ती row length पहले कितनी थी? L, area कितना था? A यानि पहले resistance जो था वो row L upon में A था अब new resistance की बात करते हैं R- लिख लो या RN लिख लो दिखिए अब resistance, resistivity कितनी है? copper की wire है तो resistivity तो fix है? row ही है length, length कितनी कर दिया आपने? 2L और area क्या कर दिया? half ठीक है? 2L row A upon में 2, जो की उपर चला जाएगा? कितना आया? 4Row L upon में A row L upon में A क्या था? resistance यही था ना? पहले वाला resistance है यानि new resistance क्या हो गया? new resistance जो है वो हमारा 4 times older resistance के equal है पहले अगर रुकावटे थी 1 Ohm की तो अब हो गई है 4 Ohm की यानि रुकावटे क्या हो गई है? बढ़ गई है चार गुना बढ़ गई है 4 times हो गई अगर 4 times रुकावटे होगी तो current क्या हो जाएगा? 4 times कम पहले जितना था मान लो पहले 20 था तो 5 जा रहा है उसका 4 times कम कर देना है 4 से डिवाइट कर देना है तो यह काफ़ इंपोर्टेंट रहता है इस टाइब के question ही पूछ जाते है एक्जाम समझादा तर कि पहले उसका resistance इतना था अब इतना हो गया आप बताइए कि उसके current की value क्या आएगी तो इस टाइब के question एक्जाम में काफ़ गूटब होते हैं तो यह काफ़ इंपोर्टे झाल